स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि कर्नाटक सरकार ने जो धर्म परिवर्तन को लेकर एक बिल लेकर आए हैं उसके बारे में। देखिए, इसको लेकर विवाद ऑब्वियसली वहां पर अपोजिशन जो है वो खड़ा कर चुकी है। अब क्या वो विवाद है, क्यों इसका विरोध हो रहा है, और हमारे जो आर्टिकल 25 है जो हमें स्वतंत्रता देता है किसी भी धर्म को अपनाने की, उसको, उसका प्रचार करने की, प्रचार प्रसार करने की, उसको सही ढंग से बनाने की, चलाने की, तो क्या ये उसके खिलाफ है? इन सब चीजों की हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए, कर्नाटक सरकार ने Karnataka protection of right to freedom of religion bill 2021 जो कर्नाटक की राज, राज्य विधानसभा में उसमें पेश किया गया। अब जैसे मैंने कहा कि आर्टिकल 25 जो हमें स्वतंत्रता देता है, फ्रीडम देता है किसी भी धर्म को अपनाने की, तो क्या ये उसके खिलाफ है? क्या क्या हम क्या आने वाले टाइम में कोई व्यक्ति इसको लेकर या फिर ये जो बिल है वो सुप्रीम कोर्ट में ले इसके खिलाफ वहां पर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दी जाएगी या फिर इसको इनवैलिड करार कर दिया जाएगा बाद में, क्योंकि ये आर्टिकल 25 के तहत आपको पता है कि अगर कोई भी फंडामेंटल राइट के के विरुद्ध कोई भी चीज होती है तो उसे उसको सुप्रीम कोर्ट में ले जाया जा सकता है। और सुप्रीम कोर्ट अगर वो फंडामेंटल राइट के खिलाफ है तो सुप्रीम कोर्ट उस बिल को इनवैलिड घोषित कर देती है। तो ये चीजें हमें वहां पर सुरक्षा प्रदान की गई है। तो क्या इस बिल को यहाँ पर पेश किया गया, आने वाले टाइम में क्या सुप्रीम कोर्ट में ले जाकर इसको इनवैलिड घोषित कर दिया जाएगा क्या? तो ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या किया है, जो कर्नाटक की सरकार है उन्होंने एक गोटी खेल दी है। गोटी क्या खेल दी है उन्होंने? उन्होंने कहा है कि देखिए, हम आपको कोई स्वतंत्रता, जो धार्मिक स्वतंत्रता है उसको हम नहीं रोक रहे हैं। हम तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि अगर किसी को, इस विधेयक में जो कहा गया है, अगर किसी को गलत बयान यानी मिसगाइड करके, फोर्सफुल यानी जबरदस्ती, धोखाधड़, fraud के द्वारा लालच दिया या शादी के माध्यम से धर्म परिवर्तन किया गया है ना, तो उसको रोकने का ये बिल है, उसको रोकने का ये विधेयक है। तो ये चीज बोली गई है। क्लियर? अब क्या ये कर्नाटक में ही है क्या, कहीं और नहीं है? ऑब्वियसली ये काफी जगह भी है, अरुणाचल प्रदेश के अंदर, छत्तीसगढ़ में, गुजरात में, हिमाचल प्रदेश में, झारखंड में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में, हर जगह मतलब कि काफी सारे क्षेत्र हैं जो इस कानून को अपना कर बैठे हैं। लेकिन सेंटर लेवल पे कोई कानून नहीं है, क्योंकि सेंटर लेवल में काफी बार कोशिश की गई थी लेकिन वो पास नहीं हो पाया। तो राज्यों के अंदर है लेकिन सेंटर के लिए नहीं है यहाँ पे। क्लियर? कुछ चीजें अब इसके अंदर हम जान लेते हैं कि इस बिल के अंदर क्या है, इस विधेयक के अंदर क्या है। अब इस विधेयक के जो मुख्य प्रावधान ये है कि ये जो धर्मांतरण यानी जो अगर इसमें conversion किया जाता है, देखिए conversion का मतलब समझिए जरा एक बार। conversion का मतलब होता है एक कोई पर्टिकुलर धर्म का व्यक्ति ए, ए धर्म का व्यक्ति किसी बी धर्म में कन्वर्ट हो जाता है तो उसे conversion कहा जाता है। अब ये conversion ये इच्छा के अनुसार, अपनी इच्छा के अनुसार जाए तो ठीक, अगर ये बी व्यक्ति इस ए व्यक्ति को जैसे लालच दे रहा है, उसको जबरदस्ती उसके कान पे बंदूक रख के कह रहा है कि चल आजा मेरे धर्म में, तो ये एक फोर्सफुल conversion है। तो अगर ऐसा फोर्सफुल conversion हो रहा है तो ये सब चीजें हो रही हैं, तो उसको लेकर क्या कहा गया है, ये cognizable and non bailable offence है। मतलब इसका क्या हुआ, कॉग्निशिएबल यानी संज्ञेय, इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पर पुलिस ऑफिसर को अधिकार है कि वो बिना वारंट के जाकर उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकता है जिसने जबरदस्ती किसी का धर्म कन्वर्ट करवाया है और गैर जमानती। अब देखिए दो तरीके के होते हैं, एक जमानती और एक गैर जमानती। गैर जमानती है मतलब बेल नहीं मिलने वाली है, इसको एक पर्टिकुलर एक प्रोसीजर यहाँ पर फॉलो किया जाएगा। क्लियर यहाँ पे। अब देखो अगर इस कानून का उल्लंघन किया जाता है जो यह है, तो उसके लिए तीन से पांच साल तो भाई सजा है, पच्चीस हजार रुपया जुर्माना है। दूसरा ये, अगर ये नाबालिगों, महिलाओं, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति समुदाय के व्यक्तियों को जबरन धर्म परिवर्तन करने में अगर पाया गया तो उसके लिए तो अलग से तीन से लेकर दस साल तक, और वहां पर जुर्माना है पांच पचास हजार रुपए का। एक और चीज देखिए, कर्नाटक में क्या है कि वहां पर ज्यादातर ये जो conversion होता है वो फोकस किया जाता है एससी और एसटी कैटेगरी के ऊपर। इनको कहा यह जाता है कि आप देखिए आपके धर्म में इतना कुछ कास्टिज्म है तो इसको लेकर आप हमारे धर्म में आ जाइए, हमारे धर्म में ऐसा कुछ भी नहीं है, सब इक्वल है। तो ऐसा लालच देकर, बहलाकर, फुसलाकर या फिर इन सब चीजों के माध्यम से पैसा देकर जब कन्वर्ट किया जाता है तो एक तरीके का ये जो चीज अगर पाई गई है इसके ऊपर तो भाई तीन से लेकर दस साल तक, यहाँ पर ज्यादातर S C S T category को ही फोकस किया जाता है, क्योंकि जो यहाँ पर हालत है S C S T category की वो काफी ज्यादा गरीबी की है। तो यहाँ पर लोग गरीबी से निकलने के लिए धर्म परिवर्तन की तरफ भी खींचे चले जाते हैं। अभी मैं बताऊंगा कर्नाटक सरकार ने इसके इस, ऐसा क्यों कहा है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। लोकस स्टैंडी लागू नहीं होता, इसका मतलब क्या है? देखिए अगर किसी ने धर्म कन्वर्ट किया, अब धर्म कन्वर्ट करने के बाद उसके खिलाफ किसी व्यक्ति ने, मतलब कोई व्यक्ति है उस परिवार का, मतलब इस ए ने बी के कहने पर धर्म कन्वर्ट कर लिया, तो इस ए के परिवार के व्यक्ति चाहें तो जाकर ये कानून मतलब कह सकते हैं कि हाँ भाई ये जबरदस्ती किया गया, इस ए के परिवार के व्यक्ति जा सकते हैं, या फिर ए को जानने वाला कोई व्यक्ति जाकर मामला दर्ज करवा सकते हैं। तो ये वाली चीज है, छूट दी गई है यहाँ पर। छूट ये है कि अगर ए व्यक्ति इसने कन्वर्ट किया बी के धर्म में, अब ये चाहता है कि मैं वापस आना चाहता हूं, तो ऑब्वियसली इसमें आ सकता है, इसमें कोई भी तरीके का कोई कानून, कोई भी इसमें छूट दी गई है कि आप आ सकते, आ सकते हो आसानी से। अगर ऐसा नहीं है कि सर क्या अब conversion नहीं होगा क्या, या फिर मतलब कि कोई व्यक्ति अगर जाना चाहे तो क्या जा नहीं सकता? ऑब्वियसली जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए इन्होंने क्या कानून क्या कर दिया है कि देखिए अगर ये ए व्यक्ति अब बी के कहने पर इस धर्म में आ रहा है, उसको लगा कि हाँ मुझे अब इस धर्म में जाना चाहिए, तो क्या होगा कि ये जो ए है वो तीस दिन पहले मैजिस्ट्रेट को बताएगा, वहां के मैजिस्ट्रेट को बताएगा और मैजिस्ट्रेट को ये सूचित करेगा कि मैं यहाँ पर जाना चाहता हूँ। और मैजिस्ट्रेट इसके पीछे एक जांच भी करेगा कि हाँ ये जो कह रहा है सही है, इसको कोई फोर्सफुल नहीं किया जा रहा, इसको बहलाया फुसलाया लालच नहीं दिया गया, ये हो गया। अब इसके बाद क्या होगा, जब ये conversion हो जाएगा, ये अपना धर्म इसमें चला जाएगा बी के धर्म में, तो यहाँ पर क्या होगा, उसको तीस दिन बाद आकर भी मैजिस्ट्रेट को बताना होगा कि जब चीजें चल रही हैं वो बिल्कुल सही चल रही हैं। तो ये चीजें। अब यहाँ पर सुनिए कि कर्नाटक सरकार ये कर क्यों रही है। देखिए आपको पता है कि हमारे देश में जो रिजर्वेशन चलता है, S C S T category को जो रिजर्वेशन दिया जाता है, अब यहाँ पर ये क्या कहते हैं कि आप एक काम करिए हमारे धर्म में आ जाइए, आप हमारे धर्म में आ जाइए, लेकिन आप जो कन्वर्ट, ये जो रिजर्वेशन का लाभ है आप यहाँ पर रह के उठा लीजिए, क्योंकि देखिए एस सी एस टी की कैटेगरी के लिए एक अलग रिजर्वेशन है, तो इस रिजर्वेशन का फायदा जब ये उठा नहीं पाएंगे अगर दूसरे दूसरे धर्म में चले जाते हैं, तो गवर्नमेंट का यहाँ पर जो इन्होंने अपना एक बयान जो दिया है वो ये है कि हम तो ये एक तरीके का चाहते हैं कि हमारे ये एक तरीके का सारी चीजें हमारे सामने रहे, ट्रांसपेरेंट रहे कि कौन गया, ताकि हम उसकी एक डिटेल रख पाएं। अब हमें किन लोगों को आरक्षण नहीं देना है और किन लोगों को आरक्षण देना है, ये सारी चीजें हमारे सामने रहें, इसलिए हम ये सब चीजें कर रहे हैं। तो देखा जाए तो बयान तो एकदम बिल्कुल भी सही, बिल्कुल सही है गवर्नमेंट का, जो कर्नाटक की गवर्नमेंट है वहाँ बिल्कुल एकदम सही बयान का है कि अगर आप S C S T category से निकल कर किसी दूसरे धर्म में जा रहे हो तो आपको वो आरक्षण नहीं दिया जाएगा, क्योंकि आप दूसरे धर्म में चले गए हो और वहां पर उस धर्म के अकॉर्डिंग आपको ट्रीट किया जाएगा। तो ये चीजें हैं। तो सरकार का मत यहाँ पर है। अगर मजिस्ट्रेट को नहीं बताया, अगर धर्म परिवर्तन कर लिया तो वो अमान्य घोषित कर दिया जाएगा, वो आपको माना ही नहीं जाएगा वहां पे। क्लियर। अब क्या है, मैंने जैसे कहा कि आर्टिकल 25 के विरुद्ध कहा जा रहा है कि आर्टिकल 25 के, अब मैंने जैसे कहा कि देखिए आर्टिकल 25 के विरुद्ध तो तब होता ना, जबरदस्ती कहते कि आप धर्म परिवर्तन कर ही नहीं सकते, आपको जाना ही नहीं, आपको करना ही नहीं है वो, तो वो तो होता। लेकिन यहाँ पर गोली का खेल दिए इन्होंने, गोटी का खेल दिए गवर्नमेंट ने, जो कर्नाटक की सरकार है उन्होंने उन्होंने कहा है कि देखिए आप जबरदस्ती नहीं करने देंगे हम, फोर्सफुली नहीं होगा, लालच पे नहीं होगा, ये सब चीजें नहीं होगा, पैसे देकर नहीं करवाना। अगर कोई व्यक्ति जाना चाहता है अपनी मर्जी से जाए। तो यहाँ पर ये जब चीजें बीच में मतलब बड़ा सोच समझ के दांव खेला गया यहाँ पे एक तरीके का देखा जाए तो। अब जैसे मैंने कहा 25 जो आर्टिकल है वो धर्म को मानने, प्रचार करने, अभ्यास यानी प्रैक्टिस करने की पूर्ण स्वतंत्रता की गारंटी देता है। और जब जो सभी जो धर्म है वो अपने अपने धर्म के मामलों को सही ढंग से अपने अकॉर्डिंग प्रबंधन करने अनुमति देता है कि आप अपने अकॉर्डिंग चला लीजिए उसको। क्लियर। अब ये एक चीज ये भी है कि ये ऐसा नहीं है कि कोई ए धर्म का व्यक्ति किसी बी धर्म के व्यक्ति को कहे कि तुम्हें ये धर्म मानना ही है फोर्सफुली, तो ये सब चीजें इसके अंदर नहीं की गई हैं। आप जबरन लागू नहीं कर सकते किसी के ऊपर। क्लियर। जैसे अब यहाँ पर आर्टिकल 25 जैसे कि यहाँ पर कहा गया है कि कोई भी आप धर्म अपना सकते हो, आपको आज़ादी है उस चीज़ को करने की, आप उसको मैनेज कर सकते हो रिलीजियस अफेयर को, आपको फ्रीडम है टैक्सेशन प्रमोशन अपने रिलीजन को लेकर, आपको फ्रीडम है किसी भी अटेंडिंग रिलीजियन इंस्ट्रक्शंस को लेने की, मतलब यहाँ पर मानने की। तो ये सब चीज़ें मेन तो यहाँ पर आर्टिकल 25 है। तो इसके अकॉर्डिंग आपको ये चार आर्टिकल भी याद हो जाएंगे, 25, 26, 27, 28। अब मौजूदा कानून भी देख लीजिए। देखिए आर्टिकल सॉरी आर्टिकल आ रहा है बार बार। देखिए धर्म रूपांतरण यानी conversion को लेकर, जो रिलीजन जो conversion है उसको लेकर केंद्र के पास तो कोई कानून है नहीं। क्यों नहीं है? देखिए 1954 में ये बात हुई थी, उसको लाया भी गया था, लेकिन वहां पर आ, इसको लागू नहीं होने दिया गया, पार्लियामेंट ने इसको आगे ही नहीं बढ़ने दिया। 2015 में केंद्रीय कानून मंत्रालय ने भी कहा कि हमारे पास जो धर्मांतरण विरोधी कानून पारित करने के लिए हमारे पास विधायी शक्ति है ही नहीं।
वैसे वर्षों से कई राज्यों ने, जैसे कहा कि मैंने जितने भी राज्य आपको बताए उन्होंने बल, धोखाधड़ी, प्रलोभन द्वारा किए गए धार्मिक रूपांतरणों को प्रतिबंधित करने हेतु वहां पर Anti Conversion bill लागू कर रखे हैं, वो कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सेंट्रल लेवल पे चाहते हैं तो एक स्पेशल बहुमत की जरूरत पड़ती है, वो मिलेगा नहीं कभी। अब आइए जरा इसको लेकर विरोध क्यों हो रहा है वो समझ लीजिए। अब विरोध ये हो रहा है कि इसमें जैसे बोली गई है ना बातें कि वो चीजें अस्पष्ट हैं। आप ये बोल रहे हो ना, अरे कहाँ गए भैया, हाँ, इसमें जैसे बोला गया है ना कि आप गलत बयान मतलब कि मिसगाइडिंग या फिर फोर्सफुल धोखाधड़ी, धोखाधड़ी आप कह रहे हो, या फिर प्रलोभन जैसी ये जो चीजें आपने बोली है ना वो अस्पष्ट टर्मिनोलॉजी है। मतलब आप उसको स्पष्ट करिए ना, आप कहना क्या चाह रहे हैं, तो वहां पर स्पष्टता नहीं है। ये काफी अधिक अस्पष्ट और व्यापक है, जो धार्मिक स्वतंत्रता के संरक्षण से भी परे कई विषयों को कवर करती है। अब इसका मतलब समझाता हूं मैं। देखिए अल्पसंख्यकों का विरोध क्या, क्या है कि देखिए अब जैसे इसमें जो टर्मिनोलॉजी यूज की गई है, कहा जा रहा है कि इस टर्मिनोलॉजी का यूज करते हुए जो अधिकारी हैं वो जो दूसरे धर्म के लोग होंगे उनके प्रति वो भेदभाव करेंगे, उनको वहां पर दबाने की कोशिश करेंगे। एक बात ये बोली गई है इसके अंदर कि आप यहाँ पर धर्म जो, जैसा कि आपने कहा है कि आप जो जबरदस्ती धर्म को रोकने के लिए आप ये कानून लेकर आ रहे हो, एक्चुअल में आप धर्म परिवर्तन के विरुद्ध कानून लेकर आ रहे हो। कोई इच्छा से जाना चाह रहा है आप उसको भी नहीं जाने देंगे। यहाँ पर एक तरीके की आप धर्म, यहाँ कहाँ गया है कि आप धर्म धर्मांतरण को ही निषेध करना चाहते हो, इसके ऊपर ज्यादा फोकस करता है, ना कि धार्मिक स्वतंत्रता के ऊपर ये फोकस करता है। क्लियर। अब धर्मनिरपेक्षता विरोधी, ऑब्वियसली हमारा देश जैसा कहा गया है कि सेक्युलरिज्म है, तो यह सेक्युलरिज्म के ऊपर यहाँ कहा गया है कि आप ये वाला कानून जो है वो हमारी धर्मनिरपेक्षता के विरुद्ध है, उसको सही नहीं रखता है। क्लियर। अब कुछ और चीजें भी आप जान लीजिए कि विवाह और धर्मांतरण पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है। आपको पता है कि 2017 में एक हादिया मामला हुआ था, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि किसी भी व्यक्ति को अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कपड़े पहन सकता है, वो भोजन करना, विचार और विचारधाराओं, अपने लिए जीवन साथी चुनने का उसका खुद का सेंट्रल आइडेंटिटी है, उसकी उसके खुद के अधिकार है। आप मतलब कि कोई गवर्नमेंट, चाहे वो सेंटर हो चाहे वो स्टेट हो, इवन कोर्ट को भी अधिकार नहीं है कि उसकी उस निजता के ऊपर जाकर वो हस्तक्षेप करे। अपनी पसंद का साथी चुनना, उसके साथ रहने का अधिकार जो है वो मौलिक अधिकार का हिस्सा है, एक तरीके का इस आर्टिकल 21 का ही हिस्सा है वो। ऐसा ही के एस पुट्टास्वामी वर्ष 2017 के निजता के अधिकार में यह बात बोली गई है। क्लियर। अब सर्वोच्च न्यायालय ने काफी बार बार ये जो सुप्रीम कोर्ट ने काफी बार ये स्वीकार किया है कि किसी व्यक्ति को अपनी जीवन, अपने अकॉर्डिंग जीवन साथी चयन करने के उसका खुद का अधिकार है अगर वो वयस्क है। तो वयस्क है तो अब ये नहीं है कि आप राज्य सरकार या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट जाकर उसके अधिकारों में आप हस्तक्षेप कर रहे हो या इवन उसकी फ्रीडम आप कम कर रहे हो, ये सब चीजें नहीं हो सकती हैं। क्लियर। तो ये सारी बातें एक ही बात ही बोली गई हैं यहाँ पर, मैंने सारी पढ़ी हुई हैं, ऐसा कुछ नहीं है इसमें। बार बार ये बोला गया कि आप किसी की व्यक्ति की वो व्यक्ति अगर कोई अपनी पसंद के अकॉर्डिंग शादी करना चाहता है तो वो उसे करने दिया जाए, आप उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकते। वो चीज़ आपको शो, शोभा तो क्या, मैं शोभा कहने वाला था आपको, मतलब आप कर नहीं सकते, आपके पास वो अधिकार क्षेत्र नहीं है। क्लियर। अब आगे की राह क्या है? देखिए आगे की राह यही है कि ऐसे कानून को लागू करने के लिए सरकार को एकदम सुनिश्चित करना है कि जो टर्मिनोलॉजी है वो एकदम आप उसको एक तो स्पष्ट कर दीजिए। आप जो बोल रहे हो कि ये जो Anti Conversion bill है वो किसी के मौलिक अधिकारों को सीमित नहीं करेगा। ऐसा नहीं है कि आपने कह दिया ये Anti Conversion bill आ गया तो अब वो अपना वहाँ पर धर्म को प्रमोट ही नहीं कर पाए। प्रमोट कर सकता है वो, चाहे तो किसी को दूसरे को जाकर अपना धर्म के बारे में बता सकता है, तो दूसरे वाले व्यक्ति अगर संतुष्ट होता है तो वो आ सकते हैं। तो अगर ऐसा नहीं है, मतलब कि अगर ये बिल किसी की ऐसी धार्मिक मौलिक अधिकारों को सीमित नहीं करता तो ठीक है, अगर सीमित कर रहा है तो ये सही चीज गलत है। यहाँ पर यह बात बोली गई है, न ही इसे राष्ट्रीय एकता को मतलब नुकसान हो, और ऐसे कानूनों के मामले में स्वतंत्रता और दुर्भावपूर्ण धर्मांतरण के मध्य संतुलन बनाना आवश्यक है। मतलब कि एक तरीके जो जहां पर जिस व्यक्ति को लग रहा है कि मुझे इस पर्टिकुलर धर्म में आना चाहिए, वो अपनी इच्छा से आ रहा है तो वो आने दिया जाए। अगर आप फोर्सफुली किसी के मतलब कोई फोर्सफुली आने आने पर मजबूर किया जा रहा है किसी को, तो उसको रोकिए वहां पर। इन दोनों चीजों के अंदर बैलेंस बनाने की जरूरत है। क्लियर। तो ये था Anti Conversion bill जो कर, जो कर्नाटक सरकार है वहां पर लेकर आए हैं। I hope so आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी। समझ आई हो तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें इस वीडियो को भी, चैनल को भी, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम का आपको लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर आप वहाँ पर इसको ज्वाइन कर सकते हैं, आपको पीडीएफ वहाँ पर मिल जाएगी। साथ ही साथ फेसबुक का भी है, फेसबुक ग्रुप, फेसबुक पेज, जहाँ पर भी आप जाकर ज्वाइन करेंगे वहाँ पर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ मिल जाएगी। I hope so आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया। पसंद आया तो प्लीज़ अपना कमेंट में लिखकर बताएं कि पसंद आया, या फिर लाइक का बटन ही दबा देना। Okay, thank you for watching this video.